तो एपीटीवी में आपका स्वागत है। प्रिय व्यूअर्स, संचार क्या होता है? कम्युनिकेशन क्या होता है? कम्युनिकेशन वो है जो समझा जाए, यानी जो आप बोलते हैं, जो आप संचार करते हैं, वो संचार नहीं है। <clears throat> संचार वो है जो उस व्यक्ति ने समझा है जिसके प्रति संचार किया जा रहा है। Whatever you are communicating is not communication, but communication is what other is understanding. यानी ये आपकी संचार कला पर निर्भर करता है कि अगला वही समझे जो आप समझाना चाह रहे हैं और अगला वही महसूस करे जो आप चाहते हैं कि वो महसूस करे। तो communication is that which one understands. संचार के विषय में एक बहुत पुरानी बात है कि संचार एक ट्रांसमिशन है, एनकोडिंग है, एक माध्यम से होकर, मीडियम से होकर संचरण है, <clears throat> ट्रांसमिशन है, फिर रिसीविंग है, डिकोडिंग है। तो ये सब संचार है। शैनन वीवर मॉडल में या ट्रांसेंडेंटल मॉडल में या टेलीफोन मॉडल में इन बातों को हम पढ़ते हैं। विकिपीडिया पर संचार पर बहुत अच्छा लेख है, आप पढ़ सकते हैं और उसमें कुछ समझ में ना आए तो मुझसे व्हाट्सएप पर आप पूछ सकते हैं, निश्चिंत होकर पूछ सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। उसका कोई शुल्क नहीं है, पूछने का कोई शुल्क नहीं है। Nine five four zero four nine seven four one five ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। शुल्क केवल शुल्क वाले क्लासेस का है। फोर्टी नाइन हंड्रेड से लेकर और एक लाख अस्सी हज़ार तक के बैचेस हैं मेरे पास। आप उसी नंबर पर मुझसे बैचेस के बारे में जानकारी ले सकते हैं जो विशुद्ध रूप से I S P C S के लिए हैं और बाइलिंगुअल हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में। और मैं Dr Anand Pradikshit वहाँ पढ़ाता हूँ। मैं रिटायर्ड असिस्टेंट कमिश्नर हूँ, ये आपको पता ही है। पूर्व ट्रेजरी ऑफिसर हूँ, पूर्व साइंटिस्ट हूँ, ये बातें आपको मालूम है। तो संचार जो है, कम्युनिकेशन करने की स्किल्स होती हैं बहुत सारी। आगामी वीडियोस में आपको वो स्किल बताता रहूँगा, तो आपको इंटरव्यू में भी मदद मिलेगी और आपको लिखने में भी मदद मिलेगी, क्योंकि लिखना भी संचार है। <clears throat> तो एक संचार होता है वर्बल, जैसे इंटरव्यू में।
मौखिक, और एक होता है अभाषिक नॉन वर्बल जैसे कि रिटन में, यानी मेंस आपका जो है अभाषिक संचार है और इंटरव्यू जो आपका है वो भाषिक संचार है या मौखिक संचार है। संचार में कॉन्फिडेंस की बहुत बड़ी आवश्यकता होती है। आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो आपके संचार को प्रभावित करता है। The more confident you are the more efficient communicator you are. जितने अच्छे आप संचार कर सकते हैं उतना करिए, बस कॉन्फिडेंट रहिए। इंटरव्यू का भी मूल मंत्र यही है। इंटरव्यू कोई नॉलेज टेस्ट नहीं है, कोई ज्ञान का परीक्षण नहीं है, संचार का परीक्षण है। आप कितना अच्छा संचार करते हैं, कितना बढ़िया कम्युनिकेशन करते हैं, इसी बात पर डिपेंड करता है। तो मेरी बात मानिए और एक अच्छे संचार की आदत डालिए। शीशे के सामने खड़े होकर अपने आप से बातें करिए, अच्छी अच्छी बातें करिए, कुछ बोलिए, ऐसे बोलिए जैसे आप यूट्यूब पर वीडियो बना रहे हो। अगर हो सके तो वीडियो बनाइए, अपना चैनल खोलिए और वीडियो को अपलोड करिए, उसके रिएक्शंस देखिए, आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा डेफिनेटली। तो मेरा ये कहना है कि संचार इतना ही नहीं है, संचार संपूर्ण सत्ता है। हर्बर्ट साइमन ने डिसीजन मेकिंग पर बहुत कुछ कहा है और डिसीजन मेकिंग भी संचार के पहले आता है। First of all you decide to communicate, then you communicate. तो चेस्टर बर्नार्ड ने भी कम्युनिकेशन के लिए कहा है, तमाम बातें कही हैं, जिनमें प्रमुख बात यह है कि कम्युनिकेशन इज द अथॉरिटी, संचार ही सत्ता है। आपको अगर सत्ता पाना है, चाहे राजनीतिक सत्ता पाना हो, चाहे आपको जो है प्रशासनिक सत्ता पाना हो, या घर में भी अगर आपको सत्ता पानी है, घर में जो ट्रेडिशनल अथॉरिटी होती है वो भी संचार की ही देन है। जितना अच्छा कम्युनिकेशन आप कर सकते हैं उतनी ही सत्ता आपको प्राप्त होती है। तो आज का वीडियो यहीं तक है। बाकी आपको बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस अभी मिलेंगे। सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब करवाइए, कमेंट्स ज़रूर करिए, अच्छे करें कमेंट, बुरे करें, तुरंत अपीयर होंगे कमेंट्स। और मैं समझता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.